दोस्तों, अगर आप फाइनेंस में इंटरेस्ट रखते हैं तो career bit के official financial YouTube channel FinoBit, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पॉज करते हुए डिस्क्रिप्शन के लिंक से चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेंगे। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, आज दिनांक 13 मई 2024 को माननीय सुप्रीम कोर्ट में छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट के द्वारा 2 अप्रैल 2024 को दिए गए जजमेंट, जिसमें राज्य सरकार को निर्देशित किया गया था कि 6 सप्ताह में अपॉइंटेड बीएड को हटा करके 2019 के सर्विस रूल के हिसाब से डीएलएड कैंडिडेट को पुनः रीअरेंज करते हुए मेरिट बना करके बीएड अभ्यर्थियों को बाहर किया जाए। उस जजमेंट के अगेंस्ट में एक याचिका श्री नवीन कुमार जी के द्वारा छत्तीसगढ़ हाईकोर्ट के जजमेंट के अगेंस्ट में दायर की गई थी, जिसका डायरी नंबर 17948 था। आज केस टेकअप हुआ और दो बार टेकअप हुआ। आज भले ही कुछ खास डिसीजन नहीं आया और अगली डेट मिल गई है, लेकिन आज की जो प्रोसीडिंग थी उसको जानने के बाद से आपको थोड़ा बहुत अंदाजा जरूर मिलेगा कि ये केस भविष्य में जाकर के किस डायरेक्शन में जा रहा है। तो अगर आप बीएड पक्ष से हैं या फिर डीएलएड पक्ष से हैं, न्यूट्रल होकर के ये वीडियो देखिएगा, तभी आपको पूरा मैटर समझ में आएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है नीरज, आप देख रहे हैं career bit यूट्यूब चैनल। अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें। जब पहली बार केस टेकअप होता है तो बहुत मजाकिया मूड में ऑनरेबल जस्टिस, जो ऑनरेबल जस्टिस विक्रमनाथ और ऑनरेबल जस्टिस प्रसन्ना जी की बेंच में ये मामला लिस्ट किया गया था, तो बहुत ही मजाकिया मूड में जब वो देखते हैं कि बीएड की तरफ से सीनियर एडवोकेट्स के बहुत भारी पैनल उपस्थित है, तो वो काउंट करते हैं 1 2 3 4 5 और वो कहते हैं कि डिसमिस। ये हालांकि मजाकिया मूड में था। और उसके बाद से कुछ समय बाद अ, श्री अभिषेक मनु सिंघवी जी भी एज ए सीनियर एडवोकेट उपस्थित होते हैं कोर्ट में, तो फिर ऑनरेबल जस्टिस पूछते हैं कि ये किसकी तरफ से है, तो उनके द्वारा जवाब दिया गया कि ये राइट तरफ से है, यानी बीएड की तरफ से है। उसके बाद से ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा, अ, फिर तो डेफिनेटली डिसमिस। हालांकि ये सब चीज़ें मजाक के तौर पर चल रही थी। एग्जैक्टली कोर्ट में क्या हुआ, इन सभी चीज़ों को लेकर के आगे आप वीडियो देखिए।
For the original writ petitioners, can it be taken up with the connected item? There are two connected items.
65, 66, yes.
I'm seeking a short passover then.
So, so far as
Yes, that 65 is to be taken with 20.
with this, so we have been working, and in fact, our
Can I please take a short passover?
What is this? 1, 2, 3, 4, 5. Senior counsels dismissed.
counsels are dismissed or
Counsels are dismissed, petition also dismissed. Counsels discharged, huh?
My lord,
Can't dismiss the counsel, but we'll discharge.
my lord,
They want to, Dr. Singhvi is also coming in the same case.
yes.
From this side.
Right side. College.
On the right side, then 100% dismissed. There was some chance.
So, what, what?
उसके बाद से मामला थोड़ा सा सीरियस होता है और जो बीएड की तरफ से एडवोकेट पैनल उपस्थित थे उनमें से एक एडवोकेट के द्वारा माननीय सुप्रीम कोर्ट को ये अवगत कराया जाता है कि हम सभी बीएड अपॉइंटीज की तरफ से हैं और आप हाई कोर्ट को एक नोटिस इशू कर दीजिए, उनका जो जजमेंट है 2 अप्रैल का, जो कि बीएड को बाहर करने के लिए दिया गया था, उस पर स्टे दे दीजिए।
उसके बाद से ऑनरेबल जस्टिस के द्वारा ये क्रॉस क्वेश्चन पूछा जाता है कि आप हमें ये समझाइए कि जो हाईकोर्ट का जजमेंट है उसमें एरर क्या है। उन्होंने देवेश शर्मा जी की याचिका को आधार बनाते हुए बीएड को अपात्र घोषित कर दिया और उसके आधार पर उनको बाहर करने का आदेश दिया, तो उसमें क्या एरर है, सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि आप हमें ये समझाइए। एग्जैक्टली सुप्रीम कोर्ट के वर्डिंग्स क्या थे आप अगले वीडियो में देखिए।
Shows not notice in this case, my lord. I'm ready to walk out.
Not No. My lord, in fact, the main SLP on
I'll go out, my lord.
See, the High Court has simply followed Devesh Sharma's judgment.
So, my lord, I, I, I,
Where is the error in the High Court?
उसके बाद से जो बीएड की तरफ से एडवोकेट उपस्थित थे वो कोर्ट को ये अवगत कराते हैं कि जो श्री देवेश शर्मा जी की याचिका में जजमेंट दिया गया वो उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हजार में जो श्री रामशरण मौर्य वाले मामले में honourable justice Shri U U Lalit ji के द्वारा जो जजमेंट दिया गया था उसको फॉलो नहीं किया गया। ये बीएड की तरफ से तर्क दिया गया क्योंकि उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में माननीय सुप्रीम कोर्ट में जो 2020 में जजमेंट दिया गया था उसमें सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि उनहत्तर हजार में जो बीएड, अ, को अलाउ किया गया वो राइटली अलाउ किया गया है। डबल बेंच के द्वारा यहाँ पर पहले बीएड को अलाउ किया गया था और सुप्रीम कोर्ट ने भी उस पर मुहर लगाते हुए कहा कि ये राइटली अलाउड है उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में बीएड के संदर्भ में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा था। तो यही बात बीएड की तरफ से जो एडवोकेट पैनल उपस्थित था उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को यह बताया कि जो रामशरण मौर्य वाला केस है जो कि उनहत्तर हजार उत्तर प्रदेश से जुड़ा हुआ है, श्री रामशरण मौर्य वाला केस जो है उसमें बीएड को राइटली अलाउ करने के लिए बोला गया है और ये मैटर जो है वो, अ, देवेश शर्मा जी की याचिका में, अ, फॉलो नहीं किया गया और ये ऑन रिकॉर्ड है, ये बीएड की तरफ से एडवोकेट ने सुप्रीम कोर्ट को अवगत कराया। एग्जैक्टली उनके क्या वर्डिंग्स थे आगे वीडियो में सुनिए।
my lord, what, what we are respectfully submitting is that Devesh Sharma, so far is concerned, it does not consider the Ram Sharan judgment of Justice Lalit, which was also on record, my lord. And if your lordship were to just see those two judgments, the very notification, which is the subject matter of
आगे वीडियो में मैं ये भी समझाने की कोशिश करूंगा कि जो बीएड की तरफ से पक्ष रखा गया कि रामशरण मौर्य वाले केस को फॉलो नहीं किया गया उसका पूरा बैकग्राउंड क्या है, ये आगे आप वीडियो में देखेंगे। अभी तक जो पूरा सिचुएशन हो चुका था उससे पहले जब ये केस टेकअप हुआ पहली बार तो जो डीएलएड की तरफ से एडवोकेट उपस्थित थे श्री मनदीप कालरा जी, उन्होंने केस को, कोर्ट को ये अवगत कराने की कोशिश की जो कि जो सीनियर एडवोकेट हैं उपस्थित होने वाले हैं वो अभी अवेलेबल नहीं है, किसी दूसरे केस में, अ, इंगेज हैं। क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में कई कोर्ट्स एक साथ बैठती है और कई कोर्ट्स में अगर कोई एक एडवोकेट दूसरे केस में इंगेज होता है तो उस कंडीशन में कोर्ट को अवगत कराने पर उस केस को पास ओवर कर दिया जाता है, यानी कि कुछ समय दे दिया जाता है ताकि वो एडवोकेट, सीनियर एडवोकेट जो दूसरे केस में इंगेज है वो वहां से फ्री होकर के इस केस को ज्वाइन कर सकता है। तो इसी तरह, तरह से यहाँ पर भी केस को पास ओवर किया गया कुछ समय के लिए और जब दोबारा केस टेकअप होता है तो जो, अ, सीनियर एडवोकेट थे श्री गोपाल नारायण जी, उन वो केस को ज्वाइन करते हैं। और इससे पहले सुप्रीम कोर्ट पूछती है श्री मनदीप कालरा जी से कि कौन अपीयर होने वाले हैं, यानी कि कौन सीनियर एडवोकेट जो डीएलएड की तरफ को रिप्रेजेंट करेंगे। तो उनको कोर्ट को ये अवगत कराया था श्री मनदीप कालरा जी ने कि श्री गोपाल नारायण जी उपस्थित होंगे। और जब दूसरी बार केस टेकअप होता है तो वो उपस्थित हो जाते हैं। उसके बाद से बीएड की तरफ से जो एडवोकेट थे वह अपीयर नहीं हो पाते हैं और उस कंडीशन में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट से फिर समय मांगा जाता है कि थोड़ा सा पास ओवर कर दीजिए और थोड़ा सा और समय ले लीजिए, तब तक बीएड की तरफ से जो एडवोकेट उपस्थित नहीं है वो आ जाएंगे। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट साफ तौर पर कहती है कि यहाँ पर डीएलएड वाले कैंडिडेट जो थे, जो, जो उनके एडवोकेट थे, वो ये चाहते थे कि केस आज ही सुना जाए। तो उस पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि हमने आपके लिए भी केस को पास ओवर किया, मतलब आपके एडवोकेट उपस्थित नहीं थे, तो बीएड के अगर उपस्थित नहीं है तो हमें उनको भी मौका देना होगा। और इसी के तहत एक नई डेट दी जा, दे दी जाती है। अब ये केस जो है वो शुक्रवार को सुना जाएगा। शुक्रवार को ये केस सुना जाएगा। शुक्रवार को ये केस ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में फाइनल हो सकता है। अब यहां पर आते हैं कि, कि क्या चीज़ें हुई और उसको लेकर के शुक्रवार को किन चीज़ों पर बहस होगी। और बीएड की तरफ से जो पक्ष रखा गया कि श्री रामशरण मौर्य वाले केस में, जो कि उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हजार से जुड़ा हुआ है, उसमें बीएड को राइटली अलाउ किया गया और ये मैटर कंसीडर नहीं किया गया देवेश शर्मा जी की याचिका में, और बीएड को यहां पर इनवैलिड घोषित कर दिया गया। इन सभी चीज़ों पर जब बहस हो रही थी तो ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जो ऑनरेबल जस्टिस हैं उन्होंने साफ तौर पर कहा कि रामशरण मौर्य वाला केस और जो देवेश शर्मा जी की याचिका वाला जो केस है, क्या दोनों में अगर डिफरेंस है तो हम इसको हायर पैनल पर भेजें, मतलब कि जब अगर एक ही मैटर को लेकर के अगर अलग-अलग डिसीजन आ जाते हैं तो उसको ऊपर के बेंच में भेजा जाता है। जैसे ये श्री देवेश शर्मा जी की याचिका पर देखेंगे तो दो जजों की बेंच ने फैसला दिया था और रामशरण मौर्य वाले केस में देखेंगे तो उसमें भी दो जजों की बेंच में फैसला दिया था। तो ये एक रूल है कि अगर सेम मैटर पर अगर दो बेंच में अलग-अलग डिसीजन आ जाता है तो उसको उससे बड़ी बेंच में, यानी तीन या फिर चार बेंच जजों के बेंच में इस मैटर को भेजा जाता है। ये उनके द्वारा कटाक्ष किया गया था क्योंकि एक्चुअली में जो बीएड की तरफ से मामला रखा गया वो मामला एक्चुअली है ही नहीं। क्या है पूरा मामला, इसको समझने के लिए आपको पटना हाईकोर्ट चलना होगा, जब छठे चरण से बीएड अभ्यर्थियों को बाहर करने के लिए माननीय पटना हाईकोर्ट ने अपना आदेश जारी किया था। स्क्रीन पर अभी आप माननीय पटना हाईकोर्ट के द्वारा जो छठे चरण में याचिका दायर की गई थी पचास तिरपन ऑफ दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार इक्कीस में, दो हज़ार बीस में जो वहां पर भर्ती प्रक्रिया चल रही थी उसमें बीएड अभ्यर्थियों को चैलेंज करते हुए बिहार के जो डीएलएड वाले कैंडिडेट थे वो पटना हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाते हैं। ठीक है, तो यहां पर अगर आप देखेंगे तो यहां पर पटना हाईकोर्ट के द्वारा 6 दिसंबर 2023 को अपना जजमेंट दिया गया, जब 11 अगस्त 2023 को जजमेंट आ चुका था। वहां पर पटना हाईकोर्ट अपने इस कोर्ट ऑर्डर के 18वें नंबर पेज पर कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट मेंशन करती है, जिसे जानना आपके लिए बेहद जरूरी है, जो कि आज के माननीय सुप्रीम कोर्ट के केस से जुड़ा हुआ है। इस टोटल 27 नंबर के पेज के कोर्ट ऑर्डर में जब आप अठारहवें नंबर पेज पर जाएंगे तो जो आज सुप्रीम कोर्ट में पक्ष रखा गया कि रामशरण मौर्य वाले केस को देवेश शर्मा जी की याचिका में कंसीडर नहीं किया गया, क्योंकि रामशरण मौर्य वाला केस जो है वो बीएड को राइटली अलाउ करता है और वो भी सुप्रीम कोर्ट का ऑन रिकॉर्ड जजमेंट है। तो यहां पर माननीय पटना हाईकोर्ट ने क्या टिप्पणी किया, क्योंकि यही तर्क बिहार के छठे चरण में भी रखा गया था, तो वहां पर माननीय पटना हाईकोर्ट ने क्या पाया उसको ध्यान से समझिएगा। इससे आपको सुप्रीम कोर्ट में आज जो चीजें रखी गई उससे तस्वीर थोड़ी सी साफ हो, हो जाएगी। यहां पर सुप्रीम कोर्ट कहती है it has to be immediately stated that the process and the procedure by which the notification was issued was not examined by the Honorable Supreme Court in Ram Sharan Maurya. माननीय पटना हाईकोर्ट अपने प्रोसीडिंग्स में ये पाती है कि सुप्रीम कोर्ट का जो रामशरण मौर्य वाला जजमेंट है, जो कि 2020 में आया था, श्री यू यू ललित जी के द्वारा जो जजमेंट दिया गया था, उस जजमेंट में जो नोटिफिकेशन है, यानी 28 जून 2018 का जो गजट नोटिफिकेशन है, उसको बनाने का प्रोसेस और प्रोसीजर को एग्जामिन ही नहीं किया गया, नॉट एग्जामिन्ड, एग्जामिन नहीं किया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा। क्यों नहीं एग्जामिन किया गया? क्योंकि कोई भी कोर्ट, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो या फिर हाई कोर्ट हो, उन्हीं चीजों पर दलीलों को सुनती है जो कि आप प्रेयर के तौर पर ले जाते हैं। उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में अगर आप देखेंगे तो वहां पर जो 28 जून 2018 का गजट नोटिफिकेशन था, उसका बनाने का प्रक्रिया एनसीईटी एक्ट उन्नीस सौ तिरानवे और आरटी एक्ट 2009 के उन प्रावधानों को जो कि जोधपुर हाईकोर्ट में चैलेंज किया गया था, उस तरीके से वहां पर चैलेंज नहीं किया गया उन उनहत्तर हजार यानी उत्तर प्रदेश के रामशरण मौर्य वाले केस में। मामला यह था, उत्तर प्रदेश का उनहत्तर हजार मामला, आप पूरा ध्यान से समझिएगा तभी आपको अंतर समझ में आएगा। उनहत्तर हजार में क्या हुआ कि यहां पर जब नोटिफिकेशन जारी हुआ था दिसंबर 2018 में उनहत्तर हजार के लिए शिक्षक भर्ती का नोटिफिकेशन जारी होता है। इससे पहले जो 28 जून 2018 का गजट नोटिफिकेशन था वो जारी हो चुका था। तो उस कंडीशन में उत्तर प्रदेश राज्य सरकार जो यहाँ की अध्यापक सेवा नियमावली है 1981, जिसके अंतर्गत प्राथमिक में भर्ती होती है यूपी में, उसमें बिना संशोधन किए हुए 28 जून 2018 के गजट नोटिफिकेशन के हिसाब से दिसंबर 2018 में एक नोटिफिकेशन निकालती है उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में, जिसमें बीएड को अलाउ किया गया था, जबकि इन्होंने अपने सर्विस रूल में बदलाव नहीं किया। और इसकी परीक्षा होती है 6 जनवरी 2019 को। अपनी परीक्षा के ठीक एक दिन बाद 7 जनवरी 2019 को उत्तर प्रदेश राज्य सरकार एक बार फिर से नोटिस निकालती है कि क्वालिफाइंग मार्क्स को लेकर के, और इन सब के बाद से बाद में जाकर के इन्होंने अपने सर्विस रूल यानी 1981 में ये महत्वपूर्ण चौबीसवां संशोधन किया कि बीएड 28 जून 2018 के गजट नोटिफिकेशन के हिसाब से उत्तर प्रदेश में भी वैलिड होगा। तो मामला यहां पर यह बना कि ये अपने सर्विस रूल में बाद में जाकर के चेंज करते हैं, नोटिफिकेशन पहले दिसंबर में ही जारी हो चुका था, परीक्षा 6 जनवरी 2019 को संपन्न हो गया था, क्वालिफाइंग मार्क्स डिसाइड हो गया 7 जनवरी को, और उसके बाद जाकर के ये अपने सर्विस रूल में बदलाव करते हैं जो उन्नीस सौ इक्यासी वाला है। तो यहाँ पर जब ये मैटर बीएड को चैलेंज करते हुए डीएलएड की तरफ से ये रखा गया कि आप परीक्षा कराने के बाद से, भर्ती का नोटिफिकेशन निकालने के बाद से अपने सर्विस रूल में बदलाव कर रहे हैं 28 जून 2018 के गजट हिसाब से, इसलिए प्रेयर यह किया गया था सुप्रीम कोर्ट से कि आप इस चौबीसवां संशोधन जो है उसको रद्द कर दीजिए। और चौबीसवां संशोधन किससे जुड़ा हुआ था? उत्तर प्रदेश के सर्विस रूल से जुड़ा हुआ था। तो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि जो 28 जून 2018 का गजट नोटिफिकेशन है, ध्यान से सुनिएगा, 28 जून 2018 का गजट नोटिफिकेशन है वो बाइंडिंग नेचर का है, इसलिए भले ही इन्होंने अपने सर्विस रूल में बाद में जाकर के, एडवर्टीजमेंट के बाद में जाकर के संशोधन किया, लेकिन वो बाइंडिंग नेचर का था, इसलिए राज्य सरकार बाध्य थी कि बीएड को अलाउ करना। और इसलिए जो यहां पर पहले मैटर हाईकोर्ट के डबल बेंच में गया था, हाईकोर्ट ने यह पाया कि यहां पर बीएड को राइटली अलाउ किया गया। क्यों किया गया? क्योंकि 28 जून 2018 का गजट नोटिफिकेशन था। इसी को आगे प्रोसीड करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा कि जो हाईकोर्ट के डबल बेंच ने राइटली जो अलाउ किया बीएड को, वो राइटली अलाउ किया गया है और बीएड को वो वैलिड कर देती है उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में। तो बीएड को एग्जैक्टली यहां पर जो 28 जून 2018 का गजट नोटिफिकेशन है उसके आधार पर चैलेंज नहीं किया गया था। एनसीटी एक्ट उन्नीस सौ तिरानवे है, उसके अहम प्रावधानों को लागू करके नोटिफिकेशन लाया गया या नहीं, उसको लेकर के चैलेंज नहीं किया गया, बल्कि जो चौबीसवां संशोधन था अध्यापक सेवा नियमावली में जो नोटिफिकेशन के बाद किया गया था उसको चैलेंज किया गया था सुप्रीम कोर्ट में। और चूंकि सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि यहां पर यह बाध्यकारी नेचर का था, इसलिए राज्य सरकार की जिम्मेदारी थी कि बीएड को यहां पर शामिल कराए, और वो शामिल करा करके भले ही इन्होंने बाद में संशोधन किया लेकिन वो शामिल कराना वो बिल्कुल ठीक था। इस तरीके से उन्होंने बीएड को यहां पर अलाउ किया। जबकि आप जोधपुर हाईकोर्ट में जो जजमेंट देखेंगे जिसके अगेंस्ट में जो मामला श्री देवेश शर्मा जी का गया था, वो मामला आप देखेंगे तो उसमें किसी सर्विस रूल के चैलेंज या फिर बदलाव को लेकर मामला नहीं था। उन्होंने किस मैटर को चैलेंज किया था? 28 जून 2018, ध्यान से सुनिए, 28 जून 2018 का जो गजट नोटिफिकेशन था जो कि बीएड को अलाउ करने की बात ही थी, उसको उन्होंने चैलेंज किया था। उन्नीस सौ तिरानवे का जो एनसीटी एक्ट है उसके प्रावधानों को सही से पालन करके इस 28 जून के गजट को नहीं लाया गया, उसको उन्होंने चैलेंज किया था। वही बात माननीय पटना हाईकोर्ट यहां पर फिगर आउट करती है और कहती है it has to be immediately stated that the process and the procedure by which the notification was issued was not examine by honourable Supreme Court in Ram Sharan Maurya. यानी सुप्रीम कोर्ट ने ये एग्जामिन किया ही नहीं कि राम शरण मौर्य वाले केस में जो प्रोसेस और जो प्रोसीजर फॉलो करना चाहिए था वो किया गया या नहीं किया गया। जबकि ये मामला देवेश शर्मा जी के याचिका में, ध्यान से देखिए आगे पैराग्राफ में ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट कहती है कि जो देवेश शर्मा की जी की याचिका थी, consider the validity of notification 28 June 2018 NCT which had made eligible BEd holders also to apply, और ये सभी बातें मेंशन की गई हैं। तो ये वाला जो लाइन है, ये वाला जो अट्ठारहवें पेज पर ये वाला जो पूरा पैराग्राफ है, ये डीएलएड के फेवर में बहुत महत्वपूर्ण लाइन है, क्योंकि ऑनरेबल हाईकोर्ट ने भी इस बात पर मोहर लगा दी है कि देवेश शर्मा जी की याचिका अलग है और रामशरण मौर्य वाला याचिका अलग है। रामशरण मौर्य वाला याचिका एग्जैक्टली 28 जून 2018 के गजट नोटिफिकेशन को चैलेंज नहीं किया गया था, एनसीटी एक्ट उन्नीस सौ तिरानवे के प्रावधानों को चैलेंज नहीं किया गया था, जबकि देवेश शर्मा जी की जो याचिका गई थी जब ऑनरेबल जोधपुर हाईकोर्ट ने जजमेंट दे दिया, उस जजमेंट के अगेंस्ट में गया था। और वो जोधपुर हाईकोर्ट का जो चैलेंज अगर आप प्रेयर पढ़ेंगे तो उसमें 28 जून 2018 का गजट नोटिफिकेशन भी चैलेंज था और वो एनसीटी एक्ट के प्रावधानों को भी चैलेंज किया गया था, जो कि रामशरण मौर्य वाले केस में नहीं किया गया था। ये ऑनरेबल पटना हाईकोर्ट मान रही है, ठीक है। तो इन सभी चीज़ों को लेकर के जब आगे फ्राइडे को ये मामला लिस्ट हुआ है तो उस दिन इन सभी चीज़ों पर बहस होने की संभावना हो सकती है। तो ऑलरेडी ये मैटर माननीय पटना हाईकोर्ट ने डिसाइड कर दिया है और अगर आप उस दिन माननीय पटना हाईकोर्ट के इन चीज़ों पर बहस हो रही होगी, अगर यहाँ पर चीज़ें नहीं कंसीडर आउट होती हैं तो फिर रामशरण मौर्य वाला जो प्रेयर होगा वो वहाँ पर प्रस्तुत किया जा सकता है डीएलएड की तरफ से। तो ये सब कुछ आज चीज़ें हुई हैं, ठीक है। यहाँ पर बीएड को अगर अपना पक्ष मजबूती से रखना है तो इस पॉइंट को हटाना पड़ेगा, क्योंकि ये मामला आपके लिए पक्ष को और कमजोर कर देता है। क्यों कमजोर कर देता है? क्योंकि यहाँ पर अगर आप देखेंगे ऑलरेडी पटना हाईकोर्ट ने इन चीज़ों पर बहस हो चुका है और पटना हाईकोर्ट बिल्कुल क्लियर कर दी है कि रामशरण मौर्य वाला केस अलग है और जो देवेश शर्मा वाला केस है वो अलग है। क्योंकि देवेश शर्मा की जी की जब याचिका चल रही थी उसमें भी रामशरण मौर्य वाले पर बहुत ज़्यादा बहस हुआ था, बहुत ज़्यादा बहस हुआ था, क्योंकि रामशरण मौर्य वाला केस ऐसा था 2020 में जब जजमेंट आया तो अन्य हाईकोर्ट में उसी के बेस पर जजमेंट दे दिया जाता था, लेकिन उसमें इन चीज़ों पर बहस हुआ ही नहीं था या फिर ये सभी चीज़ें चैलेंज ही नहीं थी, जिसको माननीय पटना हाईकोर्ट ने यहाँ पर कंसिडर किया हुआ है। तो इन सभी चीज़ों को लेकर के फ्राइडे को महत्वपूर्ण बहस हो सकती है। अब यहाँ पर देखिए, जो चीज़ें आज बीएड की तरफ से दलील के तौर पर रखी गई वो कहीं ना कहीं उनके ही अगेंस्ट में जा रही है और डीएलएड के लिए ये पक्ष मजबूत कर देगा। बीएड को अगर अपना पक्ष मजबूत करना है तो उनको किन पॉइंट्स पर लड़ना चाहिए, उनको ये करना चाहिए कि जो 8 अप्रैल का जजमेंट है उसमें जो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने अपने क्लेरिफिकेशन में साफ तौर पर कहा है कि हम केवल प्रोस्पेक्टिव का लाभ उन्हीं कैंडिडेट को देंगे जो कि कोर्ट में बीएड खुद से अप्रोच ना किया हो। तो यहाँ पर बीएड खुद से अप्रोच नहीं किया था, क्योंकि उनको सुप्रीम कोर्ट में अप्रोच इस वजह से करना पड़ा क्योंकि माननीय हाईकोर्ट ने 11 अगस्त के जजमेंट के आधार पर उनको डिस्क्वालीफाई कर दिया था, जबकि 11 अगस्त का जजमेंट ऑलरेडी आप देखेंगे तो वो क्या हो चुका है, वो रिव्यू हो चुका है 8 अप्रैल के जजमेंट में। तो 8 अप्रैल का जजमेंट चूंकि बाद में आया और उससे पहले 11 अगस्त के आधार पर हाईकोर्ट ने जजमेंट दे दिया, इस वजह से उनको अप्रोच करना पड़ा क्योंकि BEd as a valid qualification notification में शामिल था, तो ये उनके लिए प्लस पॉइंट है। हालांकि डीएलएड के लिए भी प्लस पॉइंट ये है कि उनकी ज्वाइनिंग अपॉइंटमेंट ही 11 अगस्त के बाद हुई है। तो अगर आप अपने वैलिड पॉइंट पर मजबूती से पक्ष रखेंगे तब कुछ चीज़ें हो सकती हैं। जो आज बीएड की तरफ से पक्ष रखा गया वो बीएड के लिए ही एक तरीके से आ, खुद से पैर पर कुल्हाड़ी मारने वाला काम किया गया है, जो कि बीएड के पक्षों को काफ़ी कमजोर कर दे रहा है और ये पॉइंट डीएलएड के लिए मजबूत साबित होगा और डीएलएड के पॉइंट्स को बढ़ाएगा। हालांकि अगर आप देखेंगे तो पूरा सिनेरियो जो है 8 अप्रैल के हिसाब से वो डीएलएड के ही फेवर में ज़्यादा दिख रहा है, क्योंकि इनका अपॉइंटमेंट जो हुआ है वो 11 अगस्त के बाद हुआ है। लेकिन आप उन पॉइंट्स को रख करके आप अपने पक्ष को और कमजोर कर दे रहे हैं जो कि ऑलरेडी बीएड ने रखा है आज और जो कि डीएलएड के फेवर में जा सकता है। उम्मीद करता हूं आप सभी के डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।